और आईए अब देखेंगे 20 मिनट 20 खबर दुबारा भारत में पैर न पसा रहे मध्यप्रदेश में इसके लिए पहले से ही निगरानी रखी जा रही है और इस बार विशेश प्रयोग भी किया गया है एम्बलेंस अभ्यान के लिए जाएगी आपको बता दे कि अभ्यान भुपाल, भिंड, चिंदवाडा, दतिया, ग्वालियर, इंदौर, कटने, खरगौन, सहित, अन्न, जिलों में भी चलाएगा अर्बन सिटी और पिछले अभ्यानों में रह गए इलाकों में भी चलेगा और इस अभ्यान के शुरू होने से बच्चों में बढ़ रहे पोलियों के केसिस में कमी आएगी बदमाशों के होसले अब इसकदर बुलंद हो चुके हैं कि बदमाशों को अब किसी का खौफ नहीं बचा है हाल ही में बदमाशों का एक ऐसा ही चहरा गौलिर से सामने आया है जहां बदमाशों ने एक युवक को गुली मार दी बताया जारहे कि गौलिर में बदमाशों ने जमीनी विबाद में एक युवक पर गुली चलाई यहां गोडाउन में आग लगने की सूचना जैसे ही लोगों को मिली वो अपने स्तर पर आग बुझाने की कोशिश में जुट गए बताया जा रहा है कि गोडाउन के अंदर सिर्फ चादर और बल्लियां रखी हुई थी जो आग की चपेट में आने की वज़े से जलने लगी और आग की लपटी उठती देख ततकाल दमकल को सुचना दी गई जिसके बाद दमकल मौके पर पहुँची और आग बुझाने का का शुरू किया गया तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि आग गोडाउन में बुरी तरह से फैल गई आग लगने से गोडाउन के अंदर रखा हुआ सामान पुरी तरह से जल गया वहीं लोगों की भी भारी भीड़ वहां जमा हो गई दमकल की टीम ने समय रहते आग पर उपाया जानकारी के मताबक इस हादसे में जानमाल का कोई नुकसान नहीं हुआ या गोडाउन में किन वजह से लगी फिलहाल इसकी जानकारी नहीं मिल पाई है पूरे मामले में लोगों से पूपसाज की बाद बदमाशो की तलाश शुरू करती है कोरबा पूलस ने मानफता की मिसाल पेश करके 85 साल की बजर्ग महिला को सकुषल अपने घर पहुचाया है इस जमाने में जहां लोग सोशल मीडिया का इस्तमाल गलत कामों के लिए करते हैं ऐसे में पुलस ने सोशल मीडिया के मदद से ही बुजर्ग महिला को अपने घर पहुचाया बीशन गर्मी में भटकी हुई बुजर्ग महिला के मदद करके पुलस ने एक सरहानी काम किया है दरसल कोरबा में भटक कर आई बुजर्ग के लिए पोलस ने सोशल मीडिया के जरीय अभ्यान चलाया और सोशल मीडिया से मिली मदद के जरीय महिला के परिवार को कुछ ही समय में खोज निकाला और उसे साकुषल डायल 112 टीम ने रजगा मार धाना इलाके के बुंदेली गाफ पहुचाया बताया जा रहा है कि महिला मांसिक रूप से परिशान थी और अपना पता बदाने में असमर्थ थी लेकिन पुलिस के प्रियास के चलते वो परिजनों से मिल गई पुलिस के इस सरानिय कारे की हर तरफ प्रशन सा हो रही है मनीद्रगड में बेखौफ चोरों को अब किसी का भी डर नहीं बचा है यहाँ चोरों न भगवान के घर को भी नहीं चुड़ा बता दे कि चोरों न मंदर में धावा बोलते हुए नगदी पर हाथ साफ कर दिया दरसल दुरगा धाम को चोरों ने निशाना बनाया और मंदर के दान पेटी में रखी नगदी को साफ कर दिया इस वारदात का एक CCTV फुटेज भी सामनी आया है जिसमें चोर मंदर के अंदर घुसकर चोरी की वारदात को अंजाम देते हुए नजर आ रहे हैं बता दें कि इसके पहले चर्मिरी के पोड़ी दुरगा मंदर से भी चोरी की वारदात सामनी आई थी वहीं इस तरह की ये दूसरी वारदात सामनी आई है इससे ये साफ है कि चोरों को किसी खा भी डर नहीं है हाला कि थाना पुलस ने इन शातर बदमाशों की तलाज शुरू कर दी है गरियाबंद में हो रहे अवैद रेत खनन को रोकने के लिए ग्रामिन सरक पर उत्रे और जम कर प्रदर्शन किया अवैद रेत खनन की रोक थाम के लिए बड़ी संख्या में ग्रामिन खनन वाली जगह पर पहुँचे और जम कर हला बुला और अवैत खनन को रोकने की मांकी दरसल जिले में माफियाओं का आतंक है और इसी को रोकने के लिए ग्रामिन खुद ही नदी किनारे पहुंचे और खनन के विरोध में प्रदर्शन किया बता दे कि यहां ग्रामिनों ने खनन में लगी मशीन के सामनी प्रदर्शन किया ग्रामिनों का कहना है कि लंबे वक्स से इलाके में अवैद खनन चल रहा है यहां तक कि जिस जगा पर खनन करने के आदेश भी नहीं है वहाँ पर खनन की आजा रहा है जो कि किसी भी हालतमी ठीक नहीं है मापयाओं में किसी का डर नहीं रह गया है प्रशासन की लाख पार समझाईश के बाद भी धरले से खनन चल रहा है और इसी के विरोध में ग्रामिनों ने जम कर हला बोला और खनन को रोकने के लिए नदी किनारे प्रदर्शन किया लंबे समय से जो यात्री कम ट्रेनों की परिशानी से जूज रहे थे उनके लिए डेलवे नी जगदलपूर में बड़ी सौगात दी है बता दें कि अब से कोटपार सेक्षन पर तीन यात्री ट्रेन रुखेगी जिसे की यात्रा करने वाले यात्रियों को काफी हद तक रहात मिलेगी बता दें कि इस जगह के लोग लंबे समय से यात्री ट्रेन बहाने की मांग कर रहे थे यात्री ट्रेरों की कम संख्या होने से लोग काफी परिशान चल रहे थे जिसके बाद अब जाकर इन लोगों की समस्या को समस्ते हुए रेलवे बूर्ड ने संग्यान लिया और राउर केला नाइट एक्स्प्रेस और हीराखन एक्स्प्रेस ट्रेन के स्टॉपेज को यहां के लिए मंजूर ही दी गई हाला कि इन ट्रेनों का स्टॉपेज कब से शुरू होगा और लोगों को कब सी ये सुविधा मिलेगी इसके लिए भी कोई तारीक सामने नहीं आई है बताया जा रहा है कि इस कोस्ट रेलवेज जल्द तारीक की घोशना करेगा एक बात तो तैय है कि रेलवे की स्वैसले से यात्रा करने वाले लोगों को काफी हद तक रहात मिलेगी मौसम की बदले मिजाज से जहां आम लोगों को रहात मिली है नौतपे में बारिश हो जाने से आम लोगों के चेहरे खिल उठे है तो वहीं किसानों को इस बारिश से नुकसान भी हुआ है पेंडर में कही जगों पर जोड़दार बारिश हुई इस बारिश से जहां आम लोगों को रहात मिली है तो बारिश में तेंदू पत्ता संग्रहाक और किसानों को नुकसान भी हुआ है असमय हो रही बारिश से तेंदू पत्ता संग्रहन में भारी कम्याई है बता दें कि खुले मैदान में तेंदू पत्ते का संग्रहन किया जाता है और ऐसे में बेमौसम हो रही बारिश के चलते तेंदू के पत्ते खराब होंगे जानकारी के अनुसार अभी बारिश का दोर खत्म नहीं होने वाला है मौसम विभाग ने अगले दो दिन तक और बारिश होने की संभाब नजट आई है ऐसे ही बारिश होने से किसानों को नुकसान हो रहा है बता दे कि लोगों को नौतपक की गर्मी में बारिश हो जाने से रहत मिल रही है तो वहीं किसानों को इस बारिश से नुकसान भी जिलना पर रहा है जश्पुर जिले में सुखते नदी नालों के चलते गिरता जलस्तर भीशन गर्मी में जिलेवासियों के लिए परिशानी का सबब बना हुआ है जश्पुर जिले में इन दिनों नदी नाले सुखे हुए हैं, नती जितन जलस्तर बेहत गिर चुका है, ऐसे में हैंड पाम, बोर्वेल सभी सुखे पड़े हैं इस भीशन गर्मी में लोगों के सामने जलसंकट बड़ी समस्या बना हुआ है, जहां जलसंवर्धन और संरक्षन के लिए पूरे साल कई अभियान चलाए जाते हैं, लेकिन अधिकारियों के उदासी इंता के चलते जमीनी हकिकत कुछ और ही है बारिश के पानी को संरक्षित करने के लिए विशेश पहल नजर नहीं आती, तो वहीं रेनवाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम का शासकिये भवनों या नगरिये निकायों के भवनों में आज भी अभाव है ऐसे में गिरते जलस्तर को रोकने में कारगर साबित होने वाला बारिश के पानी का संरक्षित जिले में बिलकुल भी नजर नहीं आता और अब आलम यह है कि जिलेवासी पानी के लिए तरस रहे हैं बहरहाल सुकते नदी नालों के बीच गिरता जल स्तर रोकने का काम जल संडक्षन ही एक उपाय है बनांचल जश्पूर में बारिश के पानी को संडक्षित करने के लिए धरातल पर प्रशासनिक पहल हो तो शायद जल संकट से लोगों को राहत मिले फिलहाल इस भीशन गर्मी में जल लिवासियों को जल संकट से राहत और प्रशासनिक अधिकारियों को जिम्मेदारी का एहसास कब होगा ये देखने वाली बात होगी नगड़िगब शेत्र राचनन गाउं की सडकों का हाल बुरा है शेहर की सडकों में गड़े ही गड़े भरे है और रहगीर इससे परिशान हो रहे है शहर के कुछ इसों में सडकों का निर्मान भी करवाया जा रहा है निर्मानाधीन सडके अभी से उखडने से नेता प्रतिपक्षने गंभीर आरोप भी लगाए कहा कि भ्रश्चाचार के कारण जगा जगा सडके अभी से उखडने लगी है और अधिकारी जगाने तक नहीं जाते जिसका परणाम है कि रोट अभी बनना शुरू हुई है और अभी से उखडने लगी है बता दे कि गुरुदारा चौक से मारफ मंदर चौक का निर्मानाधीन रोट जो अभी से खराब होने लगा है साथी शहर की सड़कों का बुरा हाल है रेपेरिंग का काम भी आधा धूरा है और जो सड़के हैं वो भी अभी से उखड रही है अधिकारी जाकने तक नहीं जाते जिसके चलते सड़कों की गुनवत्ता पर ध्यान नहीं दिया जा रहा रोट खराब हो रही है लगातार खराब सड़कों को लेकर लोगों ने शिकायत की है साथी सड़कों के निर्माण में गुनवत्ता को लेकर भी शिकायत की जा रही है इसके बाद भी ध्यान नहीं दिया जा रहा है बारिश का मौसम आने वाला है और इससे पहले सड़कों की ऐसी हालत वाकई में एक बड़ी परिशानी ख़़ी कर सकती है ये पके निर्मान दरसल अवैद है लहाज़ा अतिक्रमन के खिलाफ अभियान जारी है तस्वीरे मद्यप्रदेश के बुरहान पुर्ध जिले की जहां अवैद कब्जे पर नगर निगम की टीम ने कारवाई की पूरी तैयारी के साथ अतिक्रमन हटाने की टीम बुल्डूजर के साथ मौके पर पहुँची थी इसके बाद अतिक्रमन हटाने की तैयारी शुरू कर दी गई दरसल शहर के पुश्पक बस स्टेंड के पास पैट्रोल पम्प के लिए जमीन खाली थी इस पर अवैद रूप से अतिक्रमन कारियों ने दुकान बना ली इसकी खबर मिलने के बाद प्रशाशन ने अतिक्रमन कारियों को हटाने की नसीहत भी दी लेकिन जब कोई बात नहीं सुनी गई तो फिर ये कारवाई हुई अलाके कारवाई के दौरान लोगों का गुस्ता भी देखने को मिला लेकिन पूरी मुस्तादी के साथ ये कारवाई की गई शांत स्वभाव वाली हांति आज कल अपना डेरा तो रेंगा हिलाके में डाल कर बैठे हैं और कुछ दिनों से हांतियों के तान डफ मचाती हुई कई तस्विरी भी सामने आई हैं जिससे की लोगों में इस जीब को लेका डर बैठिया है तो रेंगा इलाके में एक दो नहीं बलकि पूरे 34 हांतियों ने यहां हाहा कार मचाया हुआ है अचानक हांतियों के डेरा डालने से लोगों में दैश्रत हैं गरिया बन के उदनती सितानदी टाइकर रेसर्फ में हांतियों ने अपना डेरा डाल कर रखा हुआ है हातियों ने यहाँ ना केवल डेरा डाला है बलके यह यहाँ पर सबजी की फस्तों को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं इन हातियों के यहाँ डेरा डालने से लोगों में भी डर बना हुआ है हातियों के आतं को देखते हुए 15 से जादा गाउं में वनभाग ने हाई अलट वारी कर दिया है इसके साथ ही लोगों को भी संभल कर रहने की समझाईश दी जा रहे है आपको बता दे कि 34 हातियों का दल जमकर उत्पात मचा रहा है जो सिग्रामिनों में दह्षत है हातियों ने राजा पड़ाव शोभा शेत्र में सबजी की फस्तों को भी नुकसान पहुचाया